देश के 600 वकीलों ने CJI को चिट्थी लिखी है जिसमें कहा गिया है कि न्याय पालिका पर दबाव बनाने की गुश्ट है हरी साल में समेथ कई बड़े वकीलों वालीस चिट्थी में लिखा गया है कि एक खास ग्रुप का काम अदालती फैसलों को प्रभावित करने के लिए दबाव डालना है चिट्थी में ये भी लिखा गया है कि कोड के फैसलों को प्रभावित करने का प्रयास हो रहा है खास राजनेतिक मामलों में दबाव की रणनीती की जा रही है दबाव की रणनीती न्याइक धाँचे के लिए खत्रा है बेंच फिक्सिंग की थियोरी गड़े जाने का दावा किया गया है कि अपमान जनक और कोड की प्रतिष्ठा पर हमला है इसके लावा पक्ष में फैसला नहीं आने पर दुश्परचार की कोशिश का भी जिक्र है दबाव बनाने के लिए सोचल मीडिया में जूर फैलाने का दावा भी किया गया है अदालतों की निश्पक्ष्टा और कानून के मूल सिधानतों पर हमले की बात कही गई है इस पत्र में और जस्टिस डिवाई चनरचून को ये चिठी लिखी गई है 600 वकीलों ने हरीश सालवे जिसमें बड़ा नाम है और भी कई बड़े नाम है जिनोंने ये चिठी लिखी है अब ये समू कौन सा है तो ये अपमान जनक और कोट की प्रतिष्टा पर हम लाई है अभी मैंने आपको पूरा पढ़के सुनाया है कि उस चिठी में क्या कुछ लिखा गया है और इस खबर पर राजनेताओं की भी मिली जूली प्रतिकरिया मिलने लगी है सीपीम नेता ब्रिंदा करात कह रही है कि दबाव कहां से आ रहा है ये सुप्रीम कोट को भी पता है सुप्रीम कोट मुझे लगता है वो खुदी जानते कहां से प्रेशर आ रहा है क्योंकि सुप्रीम कोट के कुछ साल पहले जस्टिसेज ने खुदी प्रेस कॉन्फरंस करके बता दिया था कि प्रेशर कहां से आ रहा है और ये लॉयर्स जो बहुत सीनिय लॉयर्स है लास्ट टाइम हमने इनको सुनाई दिया या दिखाई दिया वो एलेक्टरल बांज की इश्यू पर जब वो खड़े होकर सुप्रीम कोट पर पूरा दबाव डाल रहे थे कि आप अपना जज्ज्मन वापस लो और अकर आप अपना जज्ज्मन वापस नहीं लोगे तो पूरे देश भर में पूजी पतियों और सरकार का जो गटबंदन है वो खुलासा हो जाएगा और देश भर जो है बदनाम हो जाएंगे तो प्रेशन लोगे